जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स। फ्रेंड्स 30 April की रात को 12 बजे जब दूसरा दिन लग जाएगा, यानी 1 मई जब लग जाएगा, तब ये सूर्य ग्रहण लगेगा। इसलिए आप कंफ्यूज ना हो, दिन शनिवार 30 April की रात को बारह बजकर पंद्रह मिनट में रात्रि का जब समय होगा तब ये सूर्य ग्रहण लगेगा और चार बजकर सात मिनट पर यह समाप्त हो जाएगा। 1 मई को ये ग्रहण इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि रात 12 बजे के बाद दूसरा दिन लग जाता है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी वीडियोस में बताया है, इसलिए आप कंफ्यूज ना हो। दोस्तों 2022 30 April दिन शनिवार को साल का पहला सूर्य ग्रहण बताया जा रहा है, जो शनिचरी अमावस्या के दिन होगा। हमारे इंडिया के लोग बहुत से जो हैं विदेशों में शिफ्ट हुए हुए हैं, उन्हें ग्रहण के नियमों का पूरा पूरा पालन करना होगा। जहाँ जहाँ पर ये सूर्य ग्रहण दिखाई देगा उन्हें पूर्ण रूप से सूर्य ग्रहण के नियमों का, सूतक काल के नियमों का पालन करना होगा। वो मैं आपको आने वाली वीडियो में सब नियम और उपाय बता दूंगी कि आपको क्या-क्या करना होगा और क्या नहीं करना होगा, खास करके गर्भवती महिलाओं को। और दोस्तों ये सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, सिर्फ और सिर्फ साउथ अमेरिका, प्रशांत महासागर, एंटार्क्टिका, अटलांटिक में ये सूर्य ग्रहण दिखाई देगा, लेकिन भारत में ये सूर्य ग्रहण दिखाई नहीं देगा। और इंडिया में ये ग्रहण भारत में जो है रात को बारह बजकर पंद्रह मिनट में ये शुरू होगा। इस समय रात्रि का समय होता है और रात्रि के समय सूर्य नहीं होता है। जिस टाइम ये ग्रहण होगा तब हमारे इंडिया में रात का समय होगा, इसलिए ये ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा और ना ही ग्रहण का असर जो है वो हमारे भारत में दिखाई देगा। इसलिए भारत में रहने वाली गर्भवती महिलाओं को ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक तो ये सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा और दूसरा कि ये सूर्य ग्रहण आंशिक सूर्य ग्रहण है और आंशिक सूर्य ग्रहण ज़्यादा प्रभावशाली नहीं होते हैं और ना ही इनका सूतक जो है वो मान्य होता है। इसका जो प्रभाव गर्भवती महिलाएं और उनके गर्भ में पल रहे बच्चे पर किसी भी प्रकार से नहीं होता है। अगर पूर्ण सूर्य ग्रहण हो और वह इंडिया में ना भी लगे तो भी आपको ग्रहण के नियमों का पालन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि उसका असर बहुत ज़्यादा भयानक होता है। लेकिन ये आंशिक सूर्य ग्रहण है, अगर आप इस ग्रहण के नियमों का पालन नहीं भी करेंगे तो भी आपके गर्भ में पल रहे बच्चे पर किसी भी प्रकार का कोई भी नुकसान नहीं होगा। लेकिन अगर आपके परिवार वाले आपको ग्रहण के नियम पालन करने के लिए बोल रहे हैं या फिर आपको खुद भी ग्रहण के नियमों का पालन आप करना चाहती हैं तो आप कर सकती हैं। लेकिन अगर आप इस सूर्य ग्रहण में ग्रहण के नियमों का पालन नहीं करेंगे तो भी आपके गर्भ में पल रहे बच्चे और आप पर किसी भी प्रकार का कोई भी नुकसान नहीं होगा। लेकिन 30 April की रात को जो सूर्य ग्रहण लगने वाला है उसमें आप ना चाहते हुए भी आप सब नियमों का पालन कर ली कर रही होंगी, क्योंकि रात बारह बजकर पंद्रह मिनट से पहले पहले हर कोई खाना खा लेता है। अगर नहीं भी आप खा खाती हैं इस समय तक तो आप पहले ही खा लें, आप पानी भी पहले अच्छे से पी लें, खाना खा लें सब। और अगर आपका घर के बाहर वॉशरूम है, आप टॉयलेट करना चाहती हैं तो आप इस समय घर से बाहर नहीं जाएं, आप घर के अंदर ही वॉशरूम का इस्तेमाल कर लें।
और इस समय तक कोई भी घर से बाहर नहीं जाता है, क्योंकि इस समय तक आपके सब काम हो जाते हैं, इसलिए आप कहीं भी आंगन में टहलने वगैरह नहीं। और इस समय आप सो सकती हैं, लेट सकती हैं, कोई भी परेशानी नहीं है। रात को बारह बजकर पंद्रह मिनट से पहले आप खाना पहले से बना लें, खा लें, पानी पी लें, कुछ भी काटने छीलने वाली जो भी सब्जियों वाले काम हैं जो आप करना चाहती हैं वो आप पहले से ही कर लें। कपड़े सिलने वाले काम आप पहले से कर लें। पेन पेंसिल वाले जो भी आपने पेपर में कोई भी काम करने हैं, बुक्स का के साथ लिखना पढ़ना जो भी है आप पहले पहले इससे कर लें। ये सब आप काम ग्रहण लगने से पहले ही कर लें। यो ग्रहण के समय ये जो काम वर्जित माने जाते हैं ये आप बारह बजकर पंद्रह मिनट से पहले पहले कर लें। इससे होगा क्या कि आपके ग्रहण के नियम जो है वो अच्छे से पालन हो जाएंगे और रात को बारह बजे आप घर से बाहर भी नहीं निकलेंगी। और रही बात सोने की, तो ग्रहण के समय आप सो सकती हैं बिना परेशानी के, आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा। आपके घर में पल रहे बच्चे पर किसी भी प्रकार का कोई भी नकारात्मक जो है वो ऊर्जा नहीं पड़ेगी, क्योंकि इस समय जो है वो रात्रि का समय है और सूर्य की किरणें आप पर नहीं पड़ेंगी, इसलिए आप सो सकती हैं, आप फ़ोन भी चला सकती हैं, कोई भी परेशानी नहीं है। लेकिन कुछ उपाय आप ज़रूर कर लें, क्योंकि ये उपाय करने से ग्रहण का नकारात्मक प्रभाव आप पर नहीं होगा और आप सुरक्षित रहेंगी और इससे आपके दिमाग भी जो है आपका शांत रहेगा। आपको ऐसा नहीं होगा कि आपने ग्रहण के नियम पालन नहीं किए हैं तो आपके घर में पल रहे बच्चे पर कोई नुकसान होगा, क्योंकि आपने उपाय कर किए होंगे और आपके दिमाग में होगा कि मैंने उपाय किए हैं, मुझे ग्रहण के नियमों का कोई भी प्रभाव नहीं होगा। इससे आपके दिमाग में नेगेटिव थॉट्स नहीं आएंगे। आप उपाय क्या करें, ग्रहण काल से पहले ही तुलसी खा लें और दो से तीन पत्ते अपने पास भी रख लें और गंगा जल पी लें और अपने पास एक नारियल ज़रूर रखें। ये सब उपाय करके आप चाहें ग्रहण के नियमों का पालन ना भी करें या फिर कर भी रही हों तो भी आप घर में पल रहे बच्चा जो है आपका सुरक्षित रहेगा, आपके दिमाग में ये माइंडसेट बन जाएगा। लाइक आप सो सकती हैं, लेट सकती हैं ग्रहण के उपाय करके, खाना भी खा सकती हैं, पानी भी पी सकती हैं, क्योंकि ये ग्रहण भारत में मान्य नहीं है। लेकिन जिन जिन देशों में ये ग्रहण लगेगा उन्हें ग्रहण के सब नियमों का पालन करना होगा और ग्रहण लगने से पहले सब जो सूतक के नियम होते हैं उनका भी पालन आपको करना होगा। इस पे भी मेरा एक नेक्स्ट एक वीडियो आएगा, आप वो भी ज़रूर देख लेना अगर आप विदेश में रहते हैं, वहाँ पर अगर सूर्य ग्रहण लग रहा है तो। फ्रेंड्स बस इस वीडियो में इतना ही, फिर मैं मिलती हूँ आपको एक और नई वीडियो के साथ। तब तक अपना खास ख्याल रखिए। Thank you guys.